नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही गुड living चैनल पे और भाई आज का जो वीडियो है वो आपकी किचन गार्डनिंग से रिलेटेड है। और किचन गार्डनिंग से भी क्या, ये छोटी-छोटी चीज़ें जो हमारे घर में आती है इनको तो देखो हम है ना आराम से बड़े उगा ही सकते हैं, कोई कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, कुछ लाने की ज़रूरत नहीं। और इस टाइम दोस्तों, इस मौसम में, मार्च के महीने में इस तरह का पुदीना आपके पास आ रहा है जिसपे कि ऑलरेडी ही रूट्स बनी हुई हैं। तो मैंने भी अभी ये पुदीना लिया था और जब मैं इसे चूटने लगी, अलग-अलग करने लगी डंडियों से, तो देखा कि इन डंडियों में पहले से ही रूट्स बनी हुई हैं। और देखो जो ये मैंने पहले रखा हुआ था इनमें भी रूट्स आ गई हैं, लेकिन इस तरीके से अब रूट बनाने की बिल्कुल भी कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर नहीं बनी है रूट्स या और किसी मौसम में ले रहे हैं तो बना सकते हैं, लेकिन इस मौसम में अगर आप पुदीने वाले से पुदीना लेंगे तो ये देखो, ध्यान से देखो, इसमें ना अपने आप से ही पहले से ही जड़ बनी हुई है, तो इसमें जड़ बनाने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्टली आप इसकी स्टेम को जहाँ मर्जी आपने उगाना हो, चाहे गमले में उगाओ, क्यारी में, या आपकी कोई खाली टब हो उसमें उगा सकते हो जो टूट गई हो, तो इस तरीके से आप पुदीना उगा सकते हो। और ये दोस्तों वीडियो मैं इसलिए बना रही हूँ क्योंकि हमारे बहुत सारे समर ड्रिंक्स हैं, हमारी चटनी है और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आ, हम पुदीने के साथ ही बनाते हैं। और गर्मियों का तो दोस्तों मैं तो क्या कहूँ इसके बारे में, गुणों का तो आपको पता ही होगा, है ना। ऐसा कोई घर नहीं होगा जिसे पुदीने के गुण के बारे में ना पता हो। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, समर के लिए तो कितने भी हम ड्रिंक्स बनाते हैं, चटनी बनाते हैं या और भी किसी तरीके से इसको यूज़ करते हैं जलजीरा वगैरह में, तो बड़ा अच्छा कूलिंग एजेंट है ये। तो ये तो देखो बार बार खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है, हमारे घर में होना ही चाहिए। और इस तरीके से आपने इसके पत्ते चूटने हैं, जो देखो जैसे मैं चूट रही हूँ ना, एकदम से किनारे पे से नहीं चूटना है, वहां से नए पत्ते निकल रहे हैं। देखो आप देखोगे ना, देखो नए पत्ते निकल रहे हैं ना, आपने सिर्फ बड़े वाले पत्ते ही चूटने हैं। और ये देखो इसके साथ आपको रूट भी नजर आ रही होंगी, देखो ध्यान से देखो, देखो है ना, आ रही है ना रूट्स नजर। तो इस तरीके से आपने चूटना है, जो छोटे वाले पत्ते हों उनको नहीं आपने छेड़ना उस नोड को, नहीं तो वो वहां से ब्रेक हो जाएगा। बस आपने बड़े बड़े पत्ते से हटा लेने हैं जो आपने लेने हैं। और ये चीज़ आपने सेव करके रखनी है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया, यहाँ से छोटे पत्ते भी निकल रहे हैं और जड़ भी निकल रही है। तो इनका यूज़ हम करेंगे उगाने में और ये बहुत जल्दी उग जाएगा क्योंकि पहले से इसमें जड़ भी निकली हुई है और फुटाव भी हो गया छोटे पत्तों का। तो इसको उगने में पाँच सात दिन से ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लगेंगे क्योंकि पहले से ही जड़ें बनी हुई हैं। और पहले जो पुदीना लिया था वो मैंने आपको दिखाया था, उसकी जड़ें बनने के लिए मैंने इसमें कप में रख दिया था पानी डाल के। और ये देखो जो अभी मैं थोड़ी देर पहले आपको बता रही थी ना, चूट रही थी, फिर मुझे भी दिखाई दी जड़ें, तो मुझे लगा कि आपके साथ भी शेयर करूँ, जिससे कि आप अब जब पुदीना चूटे तो जरा ध्यान से चूटे, देखे उसको और अपने घर में कहीं भी उगा लें, छोटे से गमले में भी आप उगा सकते हैं। एक बार आपने उगा लिया तो फिर हमेशा ये बना रहेगा, क्योंकि आप बार बार उसको लेते रहेंगे और बार बार ये ग्रो करता रहेगा। लेकिन रखना आपने ऐसी जगह पे है जहाँ पे outdoor थोड़ा सा शेडी एरिया हो और जहाँ हल्की सी धूप आके चली जाती हो, क्योंकि अगर ज़्यादा धूप में रखोगे ना आप ये फिर ये इसके पत्ते भी बर्न हो जाते हैं और अच्छे से उग भी नहीं पाता। और इस तरीके से आप लगाते हो ऐसी सी जगह पे तो ये हमेशा रिफ्रेशिंग सा बना रहेगा और जहाँ पे आप बैठोगे ना वहाँ पे बड़ी अच्छी खुशबू आएगी पुदीने की। और इसके आसपास होने से दोस्तों वैसे भी मच्छर या मक्खी भी नहीं आते इसकी स्मेल से। तो ये देखो मेरी ये पुरानी टब पड़ी है, इसकी मट्टी भी थोड़ी सी जम सी गई थी, मैंने इसकी गुड़ाई कर ली और इसी तरीके से किसी टूल की सहायता से आपने इसकी डंडी को रूट के साथ दबा देना है। <clears throat> दबाना बड़े आराम से है क्योंकि इस पे ऑलरेडी रूट बनी हुई है, तो रूट अगर टूट गई तो फिर देखो दोबारा बनने में टाइम लगेगा, क्योंकि ये मॉइस्चर की वजह से ये रूट अपने आप ही बनी है। और इस तरीके से आप नीचे से थोड़ा तोड़ लें, क्योंकि ये देखो स्टेम वाला पोर्शन है, सिर्फ आपने नोड वाला पोर्शन ही दबाना है, क्योंकि वो फिर वैसे ही गलेगा, क्योंकि जो हमारी ग्रोथ होनी है ना वो इसी पोर्शन पे से होनी है, जो ये नोड वाला, वाला एरिया है जहाँ से छोटी पत्ती और रूट निकल रही है। तो आपके पास अब दो तरीके हैं इसको उगाने के। इस मौसम में तो देखो ऐसे ही आ ही रहा है ये इस तरीके से रूट के साथ, ये तो देखो नीचे से ही कट रहा है, है ना, बिल्कुल इसके नोड के नीचे से ही, तो इसको तो ऐसे ही उगा देते हैं। तो अगर रूट नहीं आ रही है तो पहले पानी में हल्की सी रूट्स बना लो, और नहीं तो भाई देखो ऐसे आप ध्यान से देखोगे तो आप जरूर आपको दिखाई देंगी। और मेरे ख्याल से ना जितनी भी मैंने टहनियाँ चुटी है ना सब पे कुछ ना कुछ दिखाई दे रहा था, किसी पे कम रूट्स थी, किसी पे ज्यादा थी। तो बस ऐसे ही आपने उगाना है, थोड़ी थोड़ी दूरी पे आप इसकी डंडियाँ उगा दें, फिर थोड़े दिन में देखना इतना फैल जाएगा ये। और फिर जब भी आपको पुदीने की जरूरत होगी आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, अपने घर से ही चुट्टा और अपना कुछ का कुछ बनाया, चाहे जो मर्जी बनाओ आप। तो बस गर्मियाँ आ गई हैं और अभी इतनी गर्मी नहीं आई है, आपका पुदीना बड़े आराम से ग्रो करेगा। और हल्का सा मॉइस्चर भैया आपने इस सोइल में बना के रखना है। और अब आप पूछोगे कि हमारा पुदीना नहीं उगता है, तो भी इसलिए नहीं उगता क्योंकि आप सोइल को ना बहुत हार्ड बना देते हो। अब ये सोइल देख रहे हो आप, इतनी सॉफ्ट सोइल है ये, इसमें मैंने कंपोस्ट भी मिला रखी है, इसमें रिवर सैंड है और अपनी बहुत थोड़ी garden सोइल है। तो जब भी आप दोस्तों सब्जियां उगाते हैं, जो सोइल का मीडियम है आप जितना सॉफ्ट रखेंगे ना उतनी रूट्स की ग्रोथ अच्छी होगी और उतनी ही ऊपर से आपको हेल्दी अपनी वेजिटेबल्स जो भी आपने लगाई हैं उनकी ग्रोथ नजर आएगी। तो इस बात का आपने बिल्कुल ध्यान रखना है कि जो आपकी सोइल हो बिल्कुल सॉफ्ट हो।
और इसी तरीके से दोस्तों देखो एक साइड में मेरे क्यारी है, वहाँ पे टमाटर का पौधा हुआ हुआ है। इस मौसम में आप टमाटर भी उगा सकते हो और टमाटर उगाना दोस्तों कोई मुश्किल बात नहीं है। आपने जो भी आप टमाटर काटते हो घर में, थोड़े से बीज पानी में घोल के और बस स्प्रिंकल कर देने हैं गुड़ाई करके और थोड़े दिन में आप देखोगे सात आठ दिन में छोटे छोटे से प्लांट निकल आएँगे। फिर आप उनको दस पंद्रह दिन बाद अलग अलग कर सकते हो। तो बस टमाटर उगाना भी इतना आसान है। तो इस तरीके से दोस्तों छोटी छोटी चीज़ों से आप अपना kitchen garden तैयार कर सकते हो। बहुत छोटी चीज़, कहीं आपको दुकान पे जाने की ज़रूरत नहीं है, कोई ऑनलाइन शॉपिंग करने की ज़रूरत नहीं है इन बीजों के लिए। घर में ही आई चीज़ों से आप छोटा सा kitchen garden बना सकते हो, जो कि हमारे डेली यूज़ में आने वाली सब्ज़ियाँ हैं। और ये कोई ज़्यादा जगह भी नहीं मांगती, ज़रूरी नहीं आपके पास क्यारी हो, आप गमलों में भी इनको उगा सकते हो। हाँ, टमाटर के लिए थोड़ी सपोर्ट देनी पड़ेगी आपको, लेकिन पुदीना दोस्तों इतना सुंदर फैलेगा और इसकी स्मेल जो है दोस्तों रिफ्रेशिंग इतनी है कि आप वहाँ पे बैठोगे ना या वहाँ से गुजरोगे आपको इतनी अच्छी स्मेल आएगी, बहुत अच्छी लगेगी वो ठंडी ठंडी। और भाई और देख लो ये जो फूल खिले हुए हैं, ये फूल भी आपको ज़रूर लगाने चाहिए। भले ही कितने कॉमन फूल हैं सदाबहार के, लेकिन आपकी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे हैं ये, चाहे आपके पास वाइट वैरायटी हो या पर्पल वाली हो। और इस टाइम दोस्तों परसलेन और पोर्चुलाका लगाने का भी मौसम चल रहा है, इसकी डंडी भी आप इसी तरीके से लगा सकते हो जैसे मैंने आपको लगा के दिखाई है पुदीने की तरह। तो गर्मी में आपके इतने सारे फूल खिलेंगे ये, जितनी धूप बढ़ेगी उतने ज़्यादा फूल खिलेंगे ये। इनका उल्टा ही काम है, इनका मतलब कोई ऐसी ज़्यादा देखभाल भी नहीं है और जितनी गर्मी पड़ती है उतनी ही इन पे फ्लावरिंग होती है। और ये भाई देखो सरप्राइज़ लिली पे भी अमरेलस लिली जिसको बोलते हैं, बर्ड्स बननी शुरू हो गई है। अभी इसके जब फूल खिलेंगे तो मैं आपको बताऊँगी। तो इस वक्त दोस्तों आप लिली के plants के भी बल्ब लगा सकते हो, चाहे वो केन लिली हो या फिर आपके amaryllis lily, Asiatic lily, lilium के plants हों, कुछ भी हो, आप लिली की आपको कोई भी वैरायटी मिलती है आप उसके बल्ब लगा सकते हो। और वो लगाना मैंने आपको दिखा रखा है, सारे के सारे वीडियोस आपके पास हैं चैनल पे। और इसका साइज दोस्तों इतना बड़ा बड़ा फ्लावर आता है, मतलब देखते ही मजा आ जाता है इसके फूल को। खिलता तो बड़ा रेयर सा ही है ये, लेकिन जब खिलता है ना कमाल का खिलता है और बहुत सुंदर लगता है। बर्ड्स ही देखो आप कितनी मोटी मोटी है इसकी। और एक वही जो मैं आपको बता रही थी लीलियम के बल्ब मैंने पीछे लगाए थे और ये देखो इनमें भी अब ये प्लांट निकलने लगे हैं। पहले भी ये लगे हुए थे आ, लेकिन जब फ्लावरिंग का टाइम आया ना इनकी इनकी बर्ड्स बनी तो बंदर सारी बर्ड्स तोड़ गए फूल के खिलने से पहले ही और सारा प्लांट बिखेर गए। तो नीचे इसके बल्ब रह, रह गए थे, तो अब ये नया प्लांट निकल के आया है। तो उम्मीद है आज आपको पुदीना लगाना मैंने आपको सिखाया, आप जरूर ध्यान से देखोगे जो पुदीना घर में आएगा और उसी से ही आप पुदीना उगा लोगे। तो बस thank you very much, take care.